हेलो नमस्ति फ्रेंड्स मैं रिकी मास्टर क्रिस्टल हीलर आप सभी का त्रिपल इट हीलिंग में स्वागत करती हूँ उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे मेरा चैनल बेस्ट है रिकी क्रिस्टल तथा एंजल नमबर्स के बारे में आज मैं बात करूंगी एंजल नमबर 11-11 मतलब की 11-11 के बारे में 11-11 नमबर बहुत ही स्पिरिच्यूल तथा मास्टर नमबर माना जाता है ये परिवर्दन तथा ग्रोथ का नमबर भी है दोस्तो प्रॉब्लम तथा परिशानिया तो हर किसी के जीवन में आती ही है मेरे जीवन में भी आई परन्तो योगा भ्यास तथारे की और क्रिस्टल हीलिंग के बाद मेरे जीवन में अदबूत तथा पॉजितिव परिणाम मैंने खुदने मैसूस किये है जब 2014 में शुरू शुरू में 11-11 नमबर को मैंने नौटिस करना शुरू किया तब एंजल नमबर्स के बारे में मैं बिल्कुल ही अंजान थी परन्तो जब मैं सुभे या शाम को बार बार 11-11 नमबर को नौटिस करने लगी मेरे बीलो में भी 11-11 नमबर दिखने को मिला जब भी मैं बाहर जाती नमबर प्लेट पे 11-11 नमबर दिखता ऐसे ही लगादार बार बार 11-11 नमबर को नौटिस करने के बाद मुझे में क्यूरिसिटी जागी कि क्यों आखिर क्यों ये नमबर मुझे बार बार दिखता है क्योंकि जब भी मुझे 11-11 नमबर दिखता मैं बेवजे ही अपने आपको अंदर से प्रसन तथा positive पे महसूस करती और इसलिए मुझे इच्छा जागी कि क्यों मुझे दिखता है इसके बारे में मैंने जानना और सर्च करना शुरू किया और पता चला कि ये तो angel numbers है इश्वर ये नंबर जो इश्वर ये संदेज तथा इशारे को दर्शाता है दोस्तों नंबरों का तो हमारे जीवन में पहले से ही प्रभाव रहा है अंक सास्त्रय तथा अंक जियोतिस के हमारे भारतिय संस्कृति में भी और हर जगा पे अंकों का तो प्रभाव मानोव जीवन पे रहा ही है अंक जियोतिस के अनुसार हमारे मानोव जीवन में जो जोतिश विद्या है उसकी भविश्यवाणी जो हुई है उतनी सटिक भविश्यवाणी विग्नान से भी आज तक नहीं हो पाई है दोस्तों जब भी आपको 11-11 नमबर दिखे तब आप अपने विचारों को ज़रूर गौर करे कि उस वक्त आपके कौन से विचार चल रहे है या फिर आपके जीवन में जो भी प्रसंग चल रहे हो या कोई प्रोजेक्ट के बारे में आप सोच रहे हो तो आप एक बार गौर करे और फिर उसको शुरू करे क्योंकि 11-11 नमबर को मैनिफिस्टेशन का भी नमबर माना जाता है मतब कि आप जो भी कारे करने जा रहे हो जो भी आप सोच रहे हो वो जरूर आपके जीवन में घटित होने वाला है 11-11 नमबर एंजल्स के द्वारा दिये गए नमबर है वो हमको आप आगे बढ़िए आप जरूर सकसिस होंगे आपको जरूर उसमें कामिया भी मिलेगी उसको हमें दर्शाता है उसके और इशारा करता है दोस्तो यूनिवर्स की कोई भाषा नहीं है ये सांकेतिक भाषा में ही हमसे बात करते है तब ही तो नमबरों की जरूए हमें वो कोई संदेश देने की कोशिश करते है जब भी आपको नमबर दिखे लगादार बार बार आप सोचे कि क्यों दिख रहे है इसका मतलब क्या है उसको डिकोड करने की कोशिश करे क्योंकि ये इश्वर ये इशारा है आपको एंजल्स के दवारा प्रोटेक्शन तथा गाइड़न्स मिल रहा है ये नमबरों के जरिये 11-11 नमबर को ट्विन फ्लेम्स का नमबर भी कहा जाता है जो लोग ट्विन फ्लेम्स के जरने में है उनका आध्यात्मिक तौर पे विकास तथा स्पिरिट्च्वल ग्रोथ का नमबर है उनका स्पिरिट्च्वल अवेकनिंग शुरू होने वाला है ये नमबर के दर्शाता 1111 नमबर magical numbers भी है क्योंकि जो लोग इश्वरिय शक्ती में universal energy में बिलिव करते हैं वो लोग अवश्य ही magic में भी बिलिव करते हैं मैं भी करती हूँ क्योंकि मेरे साथ हुए है magic 1111 नमबर magic को दर साता है जो लोग हिंदू है वो उसे देवदूद भी कहते है जो मुसलिम है वो फरिष्टे भी कहते है फरिष्टे कहो देवदूद कहो या angels वो आपके साथ आपके अच्छे कामों में आपको गाइड करने के लिए हमेशा आपके साथ है नमबर्स की द्वारा आपको ये इशारे दिये जा रहे है कि आप करिए आप जरूर सफल होंगे 11-11 नमबर पॉजिटिविटी का बदलाव का आध्यात्मी ग्रोध का तथा आपके खुद के बदलाव के लिए आपके खुद के विकास का नमबर है आपके खुद के अच्छे परिवर्तन का नमबर है आप में पॉजिटिव जेंजीस का नमबर है 11-11 नमबर मानव जीवन पे बहुत ही अच्छा अद्भूत तथा पॉजिटिव परिणाम लाया है जरूरत है बस उसको समझने की दोस्तों आज की मेरी कोशिश थी 11-11 नमबर के बारे में जान करी देने की उमीद करती हूँ आप सबको पसंद आई होंगी मेरा चैनल तेखने की लिए धन्यवाद God bless you and love you all Thank you